हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो माइ न्यू वीडियो ब्लॉग दोस्तो कल मैं अपने होम टाउन पहुच चुकी हूँ तो यह रहा हमारा घर यह नाइंटीज का बना है तो आपको पुराने जमाने वाली फीलिंग आ सकती है बट कहते हैं ना जो सुकुन अपने घर में मिलता है वो सुने की लंका में कहां तो चलिए एंटर करते हैं अपने घर पे हैं एंटर करते ही यह है सीडिया जो च्छत की ओर जाती है और यह है गैलिरी इसी के दोनों साइट रूम्स बने हुए है यह है फर्स्ट रूम जो की ड्राइंग रूम है बट अभी यहाँ पापा सोई हुए है ना तो उन्हें डिस्टब नहीं करते हुए हम आगे बढ़ते हैं सेकंड रूम को हमने मंदिर बनाया है यह कूलर है जो अभी तक बंद पड़े हुए है इन्हें हमने यहीं पर रख दिया था लेकिन आज ही यह अपने अपने रूम पर जाने वाले हैं और यह है हमारा छोटा सा प्यारा सा मंदिर अब यह नेक्स्ट रूम है हमारे भाईया भावी यानि की मेरे जेट जेठानी का और यह रहा मेरा रूम जो कि बिल्कुल भी डेकुरेट नहीं किया गया है क्योंकि हम कल ही आए हैं और इतना टाइम हमें नहीं मिल पाया और यह है हमारी साधी की फोटो बहुत उपर है और बेरा हाथ यहा तक नहीं पहुच पा रहा है तो यह थोड़ा सा धुदली दिख रही है यह रहे मम्मी और सीवी अपने रास्ते की ठकान मिटा रहे हैं हमारे दो रूम हैं गर्मियों में यह अंदर वाला इसमें खिलकिया हैं तो यह थोड़ा ठंडा सा रहता है और सर्दियों में बीच वाला जो की थोड़ा गरम रहता है तो इसलिए वो सर्दियों में हम लोग यूच करते हैं नेक्स रूम है मम्मी का अभी उनका बैड मंदिर वाले रूम पे सिप्त हुआ है कुछ साप सपाई का काम चल रहा था यह कुन्नू है अभी यह मोबाइल में बीजी है यह सामने आप देख रहे होंगे कि यह बक्से हैं बॉक्स इन्हें पुराने ज़ाने में संदूक या ट्रंक भी कहा जाता था और यह है हमारी सिलाई मसीन घर के फटे पुराने कपड़े हम यह पे सिलते हैं और यह है अन्यूजड वासिंग मसीन और रेफरीजरेटर जो की मेरे दहीज माय थे अभी वह वैसी पड़े है और यह हमारा सारा वेस्ट मेटीरियल हमने उपर और यह आगे लिए चलते हैं आपको लेडीज कॉर्णर पर यानि की कीचन पर हम पर यह आप़े दसेर умने कर सुपते हैं और साब में पर मेंटीजंग को आपको लेडू अला, लिए। यहां पर सारे रूम खत्म है बट पिक्चर अभी बाकी है बॉस पीछे का गेट खुलते ही एक बड़ा सा अंगन है यहां पर टॉयलेट है पानी का नल है हैंड वास करने के लिए सेंख है यह घर का सबसे सुकुन देने वाला प्लेस है यहां पर हम गर्मियों में सुबह 10 अप्रेद होते हैं बरतंद होते हैं और भी बाकी के काम करते हैं और हमें गर्मी का हैसास तो बिल्कुल भी नहीं होता और जाड़ों में दिन के वक्त यहां पर धूप खिले रहती है और यह हैं कुछ रूम्स जो हमने रैंक पे दिया है एक दो और एक यह वाला तीन तो य यह वन बीएच की टाइप है इसी में अंदर टॉइलेट बात्रूम अटेच है हम उन्हें दिस्ट अप नहीं करेंगे यह हमारे छोटे से फ्लावर बॉसिंग मसीन इसी आंगन से बाहर जाने के लिए एक गेट बना हुआ है आएए देखते हैं इस गेट से बाहर का नजारा आज के लिए बस इतना ही आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए अगर चैनल पे नहें हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक का बटन दबाना ना भूलें बाई बाई